नमस्ते आप सभी को, कैसे हैं आप सब? Welcome back to the channel the Greener Grass by Gunjan Tyagi. Zibu symbols, zibu symbols के ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई है और जो वो सिंबल्स मैंने आप लोगों के साथ उस वीडियो में शेयर किए थे, अबंडेंस के, प्रॉस्पेरिटी की, अनलिमिटेड लव के, वो सब सिंबल्स आप लोगों ने यूज़ किए और उनके रिजल्ट्स भी मिले। आज आपके साथ zibu symbols और zibu symbols शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले जानो ये zibu symbols कहाँ से आए, क्या हैं ये। ये एक तरह के सिंबल्स हैं। हमारी एक reiki हीलर हैं जिनका नाम है डेबी। डेबी 2002 में एक reiki हीलिंग की क्लास ले रही थी, तो उन्होंने बताया कि उस टाइम उन्होंने कम्युनिकेट किया एक ग्रुप ऑफ एंजल्स के साथ और उन एंजल्स ने उन्हें ये सिंबल दिए थे। बहुत ज़्यादा यूज़ होते आ रहे हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड, लोगों को रिजल्ट भी मिल रहे हैं। तो मेरी फैमिली कैसे पीछे रह जाए, आप लोगों को भी यूज़ करने हैं ये सिंबल्स। इन्हें यूज़ कैसे कर सकते हैं? सबसे पहला, या तो आप इन्हें ड्रॉ कर लो अपने ऊपर। It's is very trending nowadays, लोग इनका टैटू बनवाते हैं, आप वो करा सकते हो। सेकेंडली, आप किसी और के लिए अगर आप बना रहे हो ना, किसी और की बॉडी पे अगर आप zibu symbol बना रहे हो तो मेक श्योर कि आप उसकी बॉडी टच ना कर रहे हो, पेन ऊपर रख के तब ड्रॉ करो। आप नहाने का पानी या ड्रिंकिंग वाटर इनसे चार्ज करके पी सकते हो। मेरा मतलब है वाटर बॉटल पे बाहर ये सिंबल बना के एक पेपर पे पेस्ट कर सकते हो, या अपने बाथरूम में जो आपका बाथ टब है या बकेट है वहाँ पे भी इसे ड्रॉ करके पेस्ट कर सकते हो। और कैसे यूज़ कर सकते हो आप? कोई अफर्मेशन अपनी बोलो, मान लो आप मनी अट्रैक्ट कर रहे हो, आपने मनी की एक अफर्मेशन बनाई तो उसके आगे गोल्डन या सिल्वर कलर के पेन से लास्ट में अफर्मेशन के इस सिंबल को, हमारे अबंडेंस के या प्रॉस्पेरिटी के सिंबल को बना दो। ऐसे यूज़ कर सकते हो। जो आपकी अफर्मेशन है, जो विश है, उसके अकॉर्डिंग सिंबल यूज़ कर लेना। और क्या कर सकते हो आप इन सिंबल्स को ड्रॉ करके, जो कलर मैं बताती हूँ, मैं हमेशा बताती हूँ कौन सा इनका कलर यूज़ होना है, वो कलर नहीं यूज़ कर सकते तो गोल्डन और सिल्वर यूज़ करके इनको बना के फ्रेम करके अपने वर्क स्टेशन पे, अपने रूम में, अपने लिविंग एरिया में कहीं भी हैंग कर सकते हो। तो ये हो गई हमारे zibu symbols की बातें। और अगर कॉइन्स ऑर्डर करने हैं तो आपको पता है व्हाट्सएप नंबर है, उस पर आप ये zibu coins ऑर्डर करते हो, ठीक है। पहला ये जो सिंबल आप देख रहे हो इसका नाम है आर टू। आर टू को आप बनाते हो ऑरेंज कलर के पेन से और आप इसको परसिस्टेंस के नाम से भी जानोगे।
कब यूज़ करना है ये? आपको कोई किसी चीज़ की हैबिट बनानी है, आपको अपने आप को डिसिप्लिन करना है, तब आप इसको यूज़ करो। आपको अपना माइंडसेट बदलना है, नेगेटिव थिंकिंग से पॉजिटिव थिंकिंग के माइंडसेट लाना है, तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। अगर आप उन लोगों में से हो जो होप बहुत इजीली छोड़ देते हैं, गिव अप कर देते हैं, तो उन लोगों के लिए भी है ये। आपको कभी होप लूज़ नहीं करने देता। और होप एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ये आपको भी पता है। जब तक होप होता है तब तक हम फाइट करते रहते हैं। ग्रोथ माइंडसेट देता ही है ये। और ये आपको एक और चीज़ देता है to identify your actual desire. आप चाहते क्या हो? जब आप बहुत ज़्यादा खिचड़ी पकड़ी हो ना माइंड में कि नहीं समझ आ रहा है क्या है मेरा अल्टीमेट डिज़ायर, तो आप इसको यूज़ करो, ये आपके थॉट्स को क्लियर कर देगा। अब मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट सिंबल की तरफ। इसका नेम बहुत प्यारा लगता है मुझे, नाम है इसका तटामा या ठटामा। कलर है इसका वाइट और इसको ऑर्डिनरी इंग्लिश लैंग्वेज में कहा जाता है ऑर्डर आउट ऑफ केओस। किसी केओस में फंस गए हो, किसी प्रॉब्लम में फंस गए हो, जैसे दो तीन दिन पहले किसी ने मैसेज किया उनके बैंक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई है, वहाँ वो फंस गए हैं, तो आप इस सिंबल को यूज़ करो। ये आपको प्रॉब्लम से निकलने का सल्यूशन देता है, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करता है। इंस्टेंटेनियस इसका काम आपको फील होना शुरू हो जाएगा, माइंडसेट क्लियर होने लगता है कि सोल्यूशन ये होगा। प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढ रहे हो तो इसको हेल्प मिलो, ये आपको कहीं से भी कैसे भी केओस से बाहर निकाल लेगा। साथ में एक और चीज़ देता है, आपका डिटर्मिनेशन टुवर्ड्स योर गोल उसको और स्ट्रॉन्ग कर देता है। हम लोग ना आधे से ज़्यादा अपनी जो जंग है ना, जो हमें पाना है, उसको हम पहले ही गिव अप कर देते हैं। हम अपने गोल से ही भटक जाते हैं कि चलो ये मुझे नहीं मिल सकता है, मैं थोड़ा कम में अपने आप को एडजस्ट कर लेता हूँ। जब ऐसा होने लगता है ना तो भगवान भी आपको कम ही देता है। अपने गोल की तरफ उसको अटेन करने के लिए डिटर्मिनेशन होना ज़रूरी है। वो डिटर्मिनेशन आपको ये सिंबल देगा। ठीक है, ये हो गया हमारा टटामा। <laughs> नेक्स्ट मूव करते हैं हमारे थर्ड सिंबल की तरफ। ये वाला सिंबल मैं रेगुलरली यूज़ करती हूँ, इसका नाम है आनी और इसका कलर है golden yellow. Golden yellow colour से आपको इसे बनाना है। थोड़ा सा येलो जो उसमें गोल्डन टच आ जाए और ब्राइट हो, वो वाला येलो। इसे कब यूज़ करना है? ये काम करना है हमारे बच्चों की नर्चरिंग के लिए। हमें उन्हें डेवलप करना है और क्या बनाना है? डिसिप्लिन बनाना है, थॉटफुल बनाना है, उन्हें इंटेलिजेंट बनाना है, वो हमारी बात सुने, ओबीडियंट बनाना है। तो हम ये सिंबल यूज़ करते हैं कि जो हम बोलें वो उन पर असर करे, वो हमारी बात को सुने।
और कब हेल्प करेगा? ये आपकी हेल्प करेगा in nurturing, in developing your love and passion. अगर कोई ऐसी चीज़ है जिसके लिए पैशनेट हो, कोई ऐसी क्रिएटिविटी है, कोई आपका काम है, तो भी इसको यूज़ करो। और ये आपको और नर्चरिंग में हेल्प करेगा आपकी फ्रेंडशिप्स में, आपके लव में। ठीक है, फ्रेंडशिप भी ग्रो कराता है, उन्हें स्ट्रांग बनाता है, उन्हें और ब्यूटीफुल बनाता है। And friends you need throughout your life. तो ये यूज़ करो, ये सिंबल यूज़ करो उस चीज़ के लिए। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट की तरफ। इस सिंबल को कहा जाता है कोहा, लाइट हार्टेडनेस। कलर क्या है इसका? कलर है येलो। ये कब यूज़ करना है? ये लाइट हार्टेडनेस की बात हो रही है, मतलब कि आप और ज़्यादा लविंग बन जाओ, आप और ज़्यादा कंपैशनेट बनो, आप और ज़्यादा अप्रिशिएबल बन जाओ दूसरों के लिए। आप ज़्यादा अप्रिशिएट करोगे तो हमेशा याद रखो, जैसे हम होते हैं वैसे ही हमें वापस मिलता है। तो ये आपको क्या लाएगा? ये आपको ज़्यादा प्यार लाएगा। You will get more loved by other people. आपको रिस्पेक्ट ज़्यादा मिलेगी इस सिंबल के यूज़ करने से। और एक और इसकी जो बहुत अच्छी बात है वो ये कि अगर आप मैनिफेस्टेशंस कर रहे हो किसी चीज़ को लेके और बार-बार किसी ने मैसेज भी किया, नेगेटिव थॉट्स आते हैं, ये उन नेगेटिव थॉट्स को रिमूव करने में आपकी हेल्प करेगा, जिससे मैनिफेस्टेशन हमारी स्पीड अप हो जाएगी। पॉजिटिव थॉट्स के साथ तो मैनिफेस्टेशन और ईजी हो जाता है, तो ये आपकी उस चीज़ में हेल्प करेगा। तो ये हो गया हमारा कोहा। अब एक सिंबल दे रही हूँ आपको ब्यूटी के लिए, इसे बोलते हैं अरानी। कलर है इसका ब्लैक। इसको आपको कहाँ यूज़ करना है? इसे आपको यूज़ करना है अपने ब्यूटी प्रोडक्ट्स के ऊपर। ब्यूटी प्रोडक्ट्स पे लिख दो, बना दो, लिख दो मतलब वही बना दो, इसको ड्रॉ कर दो, आपका वो ब्यूटी प्रोडक्ट्स आपके लिए और अच्छे से काम करेगा, आपके फेस पे ग्लो लाएगा। ये हमारा सिंबल, ये आपके फेस पे ग्लो लाएगा। और ये साथ के साथ ना आपको और ज़्यादा लविंग लोगों के लिए और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना देता है। ऐसे ब्यूटी आपकी ग्रो कराता है, इनर ब्यूटी। और साथ के साथ आप अपने लिए सेल्फ लव भी इसमें इम्प्रूव करते हो, सेल्फ लव भी इंक्रीज़ करते हो, आपको अच्छा लगने लगेगा खुद से प्यार करना। और ये बात हमेशा याद रखना, जब सेल्फ लव ज़्यादा होता है तभी आप दूसरों की साइड से और अपने आप को प्यार पाने लगते हो, लोग आपको और प्यार करने लगते हैं। तो ये हो गया हमारे इस ब्यूटी सिंबल की इम्पोर्टेंस। अब आज का लास्ट सिंबल, इस सिंबल को कहते हैं अनीका, या इसे इवोल्यूशन के नाम से भी जानो। कलर है इसका पिंक। ये किस किस चीज़ में हेल्प करेगा? देखो, ब्यूटी की बात हो गई, सेल्फ लव की बात हो गई, थोड़ा बिजनेस मनी की भी बात हो जाए। मनी के लिए ऑलरेडी जो अबंडेंस प्रॉस्पेरिटी के सिंबल्स की वीडियो बनाई है, उसका लिंक आपको लास्ट में इस वीडियो में मिल जाएगा, वहाँ से देख लेना।
ये जो हमारा अनीका है जो पिंक कलर से बनेगा, इवोल्यूशन देता है। Evolution means gradual process. Gradual process आपके बिजनेस में, ग्रेजुअल प्रोसेस आपकी अपॉर्चुनिटीज़ में, ग्रेजुअल प्रोसेस आपका जो जॉब है उसमें ग्रोथ में, उसमें इम्प्रूवमेंट में, ग्रेजुअल प्रोसेस आपके मनी इश्यूज़ में। तो ये आपकी इन सब चीज़ों में एक इवोल्यूशन लाता है और आपकी इन प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने में हेल्प करता है। तो इसको परमानेंट बनाओ, मतलब परमानेंट जब लाइट हो गया फिर इसको डार्क करो, जो बिजनेस वाले लोग हैं या जो क्लाइंट्स के साथ डील करते हैं। तो ये अगर आप ऐसी जॉब में हो, आपको क्लाइंट्स बुलाते हो और फिर उनके साथ डील्स क्लोज करनी है, तो भी ये आप ही लोगों के लिए सिंबल है। बहुत ब्यूटीफुली काम करता है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स देता है। ज़रूर ट्राई करो इसे आप सब लोग। आज के लिए ये सिंबल्स हो गए हमारे zibu symbols. फिर से शेयर करूंगी कभी ना कभी, मे बी नेक्स्ट वीडियो में ही ये और zibu symbols बहुत अच्छे से काम करते हैं and they are very effective and powerful. और जब इनके कलर्स जो हैं अप्रोप्रिएट कलर्स उनके साथ यूज़ करोगे तो और अच्छे से काम करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe and जय सिया राम।